दोस्तों, आज सुबह मैंने Loan सर्विस के बारे में एक वीडियो अपलोड किए थे। वो वीडियो देखकर बहुत सारे लोग मेरे साथ कांटेक्ट किए हैं Loan सर्विस के आईडी लेने के लिए। कुछ लोगों को समझ में आया और कुछ लोगों को समझ में नहीं आया। Loan सर्विस के बारे में आपको भी कुछ डाउट है तो इस वीडियो को पूरा देखिए, आपके जो डाउट है वो क्लियर हो जाएगा।
आपके सामने अभी पोर्टल शो हो रही है। ये जो पोर्टल है ये paypoint कंपनी का पोर्टल है। paypoint कंपनी मार्केट में 16 साल से काम कर रही है और ये कंपनी आरबीआई अप्रूव भी है। तो आप लोगों को मैं बता दूं, यहाँ पर Loan सर्विस में आप काम करके अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हो। मैं आप लोगों को स्पेशली Loan सर्विस के बारे में बोल रहा हूँ इसलिए क्योंकि Loan सर्विस में कम समय में बहुत ज़्यादा अर्निंग आप कर सकते हो। Loan सर्विस के अलावा और भी बहुत सारे सर्विस इस पोर्टल में है। देखिए पास में एक ऑप्शन है credit card to bank transfer. जी हाँ भाई, क्रेडिट कार्ड से आपके बैंक अकाउंट में पैसे ट्रांसफर करके ले सकते हो इस सर्विस की मदद से। सब जगह ये सर्विस आपको नहीं मिलेगा, ओनली ऑन paypoint में मिलेगा भाई। इसके अलावा भी और भी सर्विस है, जैसे आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ AEPS, Aadhaar Card के माध्यम से पैसे विड्रॉल, बैलेंस इंक्वायरी। उसके बाद देखिए मनी ट्रांसफर, MATM, और भी बहुत सारे सर्विस है, bill payment service, recharge service, booking service. तो भाई ऐसे बहुत सारे सर्विस है जहाँ पर काम करके महीने में अच्छा खासा अर्निंग कर सकते हो। तो भाई पोर्टल में जो Loan सर्विस है, इस Loan सर्विस में आप अगर काम करोगे तो आपको कैसा कमीशन मिलेगा, क्योंकि कोई भी काम अगर आप करना चाहते हो तो वहाँ पर से पैसे अगर नहीं आएगा ना तो काम करने में कोई मजा नहीं आता है, काम करने की इच्छा नहीं होता है। तो आप लोगों को सबसे पहले मैं कमीशन के बारे में बता देता हूँ। कमीशन दिखने के लिए यहाँ पर देखिए कमीशन स्ट्रक्चर ऑप्शन है, यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर देखिए पर्सनल एंड business loan, देखिए प्रोडक्ट रिटेलर कमीशन। अब अगर किसी का भी पर्सनल और business loan 5 लाख के अंदर करते हो तो आपको 1.50% कमीशन मिलेगा। और आप अगर किसी का पर्सनल और business loan 5 लाख से ज्यादा करके देते हो तो आपको 2% कमीशन मिलेगा। अच्छा खासा कमीशन है। मान लीजिए कि आप किसी का 1 लाख Loan करके देते हो तो आपको 1500 रुपये कमीशन मिलेगा। भाई हिसाब लगा कर देख लो 1.50% कमीशन कितना होता है 1 लाख में। और ऐसे ही अगर बहुत सारे लोगों को Loan करके देते हो तो भाई आपका कमीशन कितना होगा आप सोच नहीं सकते हो। अभी Loan सर्विस में क्लिक करके आप लोगों को डिटेल्स के साथ बताऊंगा। देखिए क्लिक करते ही देखिए बहुत सारे ऑप्शन आ गया है। आप अगर ऑलरेडी paypoint की आईडी लेकर रखे हो और आप क्लिक कर रहे हो, आपके वह ओपन नहीं हो रही है। भाई ऐसे ही ओपन नहीं होता है, इस सर्विस को एक्टिव कराना पड़ता है और एक्टिव कराने के लिए पैसे लगता है तभी एक्टिव होता है। ठीक है, आप डायरेक्टली कंपनी से ले सकते हो, लेकिन वहां पर आपको ज़्यादा फायदा नहीं होने वाला है क्योंकि आपको ज़्यादा सपोर्ट नहीं मिलेगा। आप अगर मेरे से लेंगे तो आपको मेरे से एक्स्ट्रा हेल्प मिल जाएगा और मैं आपके लिए हर वक्त अवेलेबल होऊंगा।
आप मेरे से सब कुछ जानकारी ले सकते हो, लेकिन दूसरे के वास्ते नहीं ले सकते हो भाई। मैं जितना हेल्प करूंगा कोई और आपको इतना हेल्प नहीं करेगा। तो यहाँ पर देखिए, आप दो टाइप का Loan कर सकते हो, एक personal loan और एक business loan. तो ये Loan apply करने के लिए क्या-क्या डॉक्यूमेंट का जरूरत होता है वो पहले देख लेते हैं। यहाँ पर ही साइड में देखिए रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट लिखा हुआ है, तो यहाँ पर क्लिक करते हैं। List of documents required for personal loan. किसी का भी personal loan करके देंगे तो क्या-क्या डॉक्यूमेंट का जरूरत होगा। Pan card, identity proof, Aadhaar card, address proof, selfie, latest six month bank statement, only savings account. तो personal loan के लिए इतना डॉक्यूमेंट ही लगेगा। बहुत सारे लोग सोचेगा कि भाई इतना डॉक्यूमेंट से हो सकता है क्या भाई? जी हाँ भाई, हो सकता है, तभी तो यहाँ पर पोर्टल में दिया है ना, और लोग अप्लाई भी कर रही है, लोगों को Loan भी मिल रही है। तो ऐसे डाउट करने वाला कोई बात नहीं है। List of documents required for business loan. किसी का भी business loan करना चाहते हो, क्या क्या डॉक्यूमेंट का जरूरत है। PAN card, individual and business, Aadhaar card, individual and business, business proof भी लगेगा। Two year, minimum two year का बिजनेस, मतलब दो ईयर से बिजनेस करना चाहिए ये जो भी business loan लेना चाहते हैं। प्रूफ में क्या क्या चाहिए देखिए, उद्योग आधार, एफडीए लाइसेंस, घमस्ट्रा, शॉप एंड एस्टेब्लिशमेंट ईटीसी। मतलब आप जो भी बिजनेस कर रहे हो उसका प्रूफ लगेगा business loan के लिए, ठीक है। उसके अलावा latest six month bank statement, current account और सेविंग्स अकाउंट, कोई भी अकाउंट का चलेगा, ठीक है। देखिए इतना डॉक्यूमेंट से ही आप Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। यहाँ पर जो मेन फैक्टर रहेगा, जिसका भी आप Loan कर रहे हो उनका सिबिल अच्छा होना चाहिए। आपको अगर सिबिल के बारे में नहीं पता है, गूगल में यूट्यूब में सर्च कीजिए, आपको पता चल जाएगा। सिबिल एक्चुअल में होता क्या है, सिबिल लोगों के बिहेवियर से होता है। जैसे कोई पर्सन अगर Loan लेते हैं, उसका ईएमआई ठीक से नहीं देता है, तो उसका सिबिल जो है वो डाउन हो जाएगा, क्योंकि वो ठीक से ट्रांजैक्शन नहीं कर रही है, वो अपना Loan का जो ईएमआई है वो ठीक से नहीं दे रही, इसीलिए उसका सिबिल स्कोर डाउन हो जाएगा, उनको Loan मिलने के लिए बहुत ही दिक्कत हो जाएगा। और जो लोग अच्छा है, जो Loan लेकर सही से ईएमआई वगैरह प्रोवाइड करते हैं टाइम टू टाइम, तो उन लोगों का सिबिल अच्छा होता है, उन लोगों का Loan बहुत जल्दी मिल जाएगा। तो आप उसी डॉक्यूमेंट से लोगों के लिए Loan apply करके दे सकते हो और अच्छा खासा अर्निंग भी कर सकते हो। अभी मैं यहाँ पर Loan पे जाऊंगा और एग्जाम्पल के हिसाब से आपको दिखाना चाहता हूँ। अप्लाई फॉर personal loan यहाँ पर क्लिक करूंगा।
क्लिक करते ही देखिए ओपन हो गया है। कंपनी है paypoint, paypoint personal loan powered by Finbox. देखिए quick loan up to five lakh, personal loan five lakh तक ले सकते हो। देखिए बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई ऐसे ही हो सकता है क्या। देखिए by RBI licence NBFC IIFL finance. एक भाई ने मुझे बोला था कि भाई Loan कौन देगा, भाई Loan paypoint कंपनी देगा आईआईएफएल फाइनेंस के मदद से। और जो Loan होगा उसका इंटरेस्ट देखिए क्या होगा, 12.75%। बहुत सारे लोग ये क्वेश्चन मुझे पूछ रहे थे कि भाई Loan देंगे तो कितना इंटरेस्ट देना पड़ेगा, मैं बोल रहा था तेरह परसेंट। देखिए twelve point seventy five percent, तेरह परसेंट से कम पर एनम, ठीक है, पर साल। First approval, instant approval in three step. यहाँ पर थ्री स्टेप में अप्लाई करके आप इंस्टेंट अप्रूवल ले सकते हो और एक से दो दिन के अंदर ही आपके बैंक अकाउंट में Loan अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा। इतना अच्छा फैसिलिटी और कई जगह में नहीं मिलेगा भाई, आपको बोल रहा हूँ। लोग काम कर रही है, अर्निंग कर रही है तभी बोल रहा हूँ, ऐसे नहीं बोल रहा हूँ भाई। अभी यहाँ पर देखिए अप्लाई फॉर Loan में क्लिक करते ही यहाँ पर एंटर फोन नंबर देने के लिए बोल रही है, तो मेरा ही फोन नंबर मैं यहाँ पर दे दूंगा, दे दिया। उसके बाद वेरीफाई मोबाइल, तो मोबाइल में ओटीपी आएगा, ओटीपी भी यहाँ पर दे दिया है। नीचे वेरीफाई ओटीपी में क्लिक करेंगे, क्लिक करते ही देखिए यहाँ पर आ गया है मेरे लिए कितना Loan हो सकता है। You are eligible for a loan up to two lakh. देखिए बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि भाई एक पर्सन को कितना तक Loan दे सकते हैं, भाई आप डिसाइड नहीं करेंगे, आप जब अप्लाई करेंगे ना तो ऑटोमेटिकली यहाँ पर कंपनी दिखा देगा कि आप इतना तक Loan ले सकते हो। तो मेरे लिए देखिए दो लाख तक Loan है तो मैं टू लाख तक Loan ले सकता हूँ, ठीक है। अभी यहाँ पर देखिए फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा, केवाईसी करना पड़ेगा, जो डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करना पड़ेगा, सेल्फी देना पड़ेगा, उसके बाद एक्सेप्ट Loan ऑफर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर ईएमआई सिलेक्ट करने का भी डिटेल्स आ जाएगा। आप एक साल के लिए Loan ले सकते हो, दो साल के लिए भी Loan ले सकते हो या तीन साल के लिए भी Loan ले सकते हो। जैसे टाइमिंग लेंगे उसके हिसाब से ईएमआई आएगा। ईएमआई आपको हर महीने देना पड़ेगा, मंथली ईएमआई देना पड़ेगा, ठीक है। तो देखिए मैं और गहराई में नहीं जाना चाहता हूं, इसके बाद मैं आप लोगों को और भी डिटेल्स के साथ वीडियो बनाकर दिखाऊंगा। अभी के लिए इतना ही। जो लोग सोच रहे हो कि भाई ऐसे ही नहीं हो सकते, ऐसे ही हो सकते भाई, होता है। मैं खुद कुछ दिन पहले एक कंपनी से Loan लिया था, ज्यादा कुछ नहीं लगा था, Pan Card, Aadhaar Card और एक बैंक का प्रूफ, इतना डॉक्यूमेंट से मुझे Loan मिल गया है भाई। और जो लोग सोच रहे हो कि Loan के लिए गारंटर चाहिए, एक्स्ट्रा डॉक्यूमेंट चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं है भाई। काम करके देखो तभी समझ में आएगा, और काम हो रही है तभी मैं बता रही हूँ, तभी आपके सामने इतना कुछ दिखा पा रहे हूँ।
तो भाई आपको समझ में आया अभी भी आपको अगर समझ में नहीं आया है, सिंपल बात है, उतना ज़्यादा कुछ सोचने से कोई फ़ायदा नहीं है। आपको पॉकेट से Loan नहीं देना है। एक कंपनी जो एक सर्विस दे रही है, जो Loan सर्विस है, जहाँ से आप Loan के लिए अप्लाई कर सकते हो। आपका काम है Loan apply करना। अप्लाई करेंगे प्रॉपर डॉक्यूमेंट के साथ, उतना ज़्यादा डॉक्यूमेंट भी नहीं लगता है। Aadhaar Card, PAN Card, selfie और सिक्स मंथ बैंक स्टेटमेंट, इतना ही लगता है। इतने से अप्लाई करेंगे। अप्लाई करने के बाद आपके डॉक्यूमेंट अगर सही होते हैं और आपके सिबिल स्कोर अगर सही होते हैं तो आपको हंड्रेड परसेंट Loan मिल जाएगा, या आप जिसके लिए भी अप्लाई कर रहे हो उनको Loan मिल जाएगा। लेकिन सिबिल स्कोर अच्छा होना चाहिए, मेन फैक्टर है सिबिल स्कोर, ये बात आप समझ लीजिए। और जो लोग सोच रहे हो कि भाई Loan मिलने के लिए बहुत सारा डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करना पड़ता है, ऐसा नहीं है भाई। ज़्यादा अमाउंट का Loan लेंगे तब बैंक में बहुत सारे डॉक्यूमेंट प्रोवाइड करना पड़ता है। तो यहाँ पर ऐसा कोई बात नहीं है। यहाँ पर मैक्सिमम आप पाँच लाख तक Loan ले सकते हो, इससे ज़्यादा नहीं ले सकते हो। तो इतना Loan इतना डॉक्यूमेंट से हो जाते हैं, कोई दिक्कत नहीं आता है। तो आपको अगर इस सर्विस में काम करना है, आप इंटरेस्टेड हो, मेरे साथ कांटेक्ट करो, मैं आसानी से आपको आईडी पासवर्ड प्रोवाइड कर दूंगा। लेकिन आईडी लेने के लिए आपको कुछ अमाउंट पे करना पड़ेगा। तो आपको अगर लेना है मेरे साथ कांटेक्ट कीजिए।